50 साल का एक्टिंग करियर, फिल्में, टीवी शोज, धारावाहिक और थिएटर, 3-3 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार। कुछ ऐसा रहा है pallavi joshi के जीवन का सफर। चलिए आज इस सफर को करीब से जानते हैं, समझते हैं zindagi with richa में। पल्लवी, बहुत बहुत स्वागत है zindagi with richa में।
Thank you Richa, so lovely being here.
बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे हम, लेकिन आज मौका आ ही गया। मैं सबसे पहले आपसे जिस सवाल से शुरू करना चाहती हूँ ना, मैंने 18 साल की उम्र में काम शुरू किया था और अब कई बार ऐसा लगता है यार बहुत हो गया, अब रिटायर किया जाए, अब हो गया, बहुत हो गया, बहुत जल्दी।
<laughs>
अब मैं लोगों से बताती हूँ, पता है 18 साल की उम्र से काम कर रही हूँ और आप 10 साल की उम्र से काम कर रही हैं।
5।
5, ओ my God, 5 साल की उम्र से काम कर रही हैं। तो अभी तक pallavi joshi थकी नहीं है, कभी रिटायर होने का ख्याल मन में नहीं आता?
इस सवाल का जवाब मैं देने से पहले एक बात और बता दूं कि न सिर्फ 5 साल की उम्र में मैंने काम शुरू किया है, बल्कि ये साल जो है ये this is my 50th year in front of the camera.
My God,
तो मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि जब भी कोई बचपन की बात करता है, तब के प्रोजेक्ट्स की बात करता है, तो मुझे ऐसा लगता है पता नहीं कौन से जन्म की बात हो रही है। और आज भी ऐसा लगता है कि there is a lot I can do. मैं और भी कैरेक्टर्स करना चाहती हूँ। ऐसा लगता है कि कुछ और अंदर है जो अभी और किसी कैरेक्टर के थ्रू बाहर आने की कोशिश कर रहा है।
देना है
तो हाँ, मतलब इसका मतलब तो ये है कि रिटायरमेंट के बारे में तो अभी सोचा नहीं है।
अभी नहीं। 5 साल की उम्र में जब आपने अपनी पहली फिल्म की तो उसके पीछे की कहानी बड़ी मज़ेदार थी। बड़े भाई की वजह से आपने फिल्मों में कदम रखा। चाहती हूँ हमारे व्यूअर्स को कहानी बताएं।
<laughs> एक्चुअली आज के परिप्रेक्ष्य में अगर मैं वो कहानी कहूँ तो मुझे खुद को हंसी आ जाती है। लेकिन हुआ यूँ कि मेरे बड़े भाई अलंकार, तब मास्टर अलंकार के नाम से जाने जाते थे, और फिल्म इंडस्ट्री में चाइल्ड आर्टिस्ट बहुत सारे हुए हैं, लेकिन चाइल्ड स्टार बहुत कम हुए हैं।
And he was one of them.
He was one of them. तो हम लोग ऐसे ही कभी, मेरे ख्याल से दिवाली की शॉपिंग के लिए हम गए थे, एंड दादा का मतलब गाड़ी से उतरना तो सवाल ही नहीं था, तो मेरे माँ और पिताजी ने कहा कि गाड़ी में ही बैठे रहो दोनों, तो वो निकल गए और मैं और दादा हम लोग पीछे बैठ गए। इतनी देर में किसी एक आदमी ने उनको पहचाना, तो उसने कहा अरे मास्टर अलंकार है, मास्टर अलंकार है। करते करते 2 आदमी हो गए, 4 आदमी हो गए, और फिर एक बार भीड़ इकट्ठा होने लगती है तो सबको देखना होता है अंदर क्या है। और मैं सब लोगों को देख रही हूँ, सब लोग कह रहे हैं मास्टर अलंकार, मास्टर अलंकार, मास्टर अलंकार। किसी तरह आई और बाबा दोनों माँ और पिताजी मेरे आए, गाड़ी में बैठे, और मैं अपना सोचती रही। मैंने कहा इतने मतलब इल मैनर्ड लोग हैं, इनको कुछ सिखाया नहीं इनके घर वालों ने। मैं बगल में बैठी हूँ, एक आदमी ने नहीं कहा पल्लवी। <laughs> तो my father started laughing, he said तुमको कोई जानता नहीं।
अच्छा, आपने बोल भी दिया ये।
बोल भी दिया मैंने कहा ऐसे कैसे सब लोग अलंकार अलंकार कर रहे हैं, मैं बैठी हूँ बगल में। तो बाबा ने कहा कि तुम फिल्म ही नहीं करती इसलिए लोग जानते नहीं तुमको। अच्छा, तब तक मुझसे कई बार वो पूछ चुके थे, लेकिन मुझे तब आर्किटेक्ट बनना था। मुझे शायद वो टर्म नहीं पता था आर्किटेक्चर, लेकिन मुझे ये पता था कि मुझे घर बनाने हैं और घर के अंदर मतलब घर सजाने हैं और नए घर बनाने हैं।
नहीं पता होगा हम।
बट उस बात के बाद, मतलब उस किस्से के बाद मैंने फिर थोड़ा सा सोचना शुरू किया और फिर मैंने बाबा को बोला मुझे काम करना है, just to prove a point to my brother. और जब मैंने अपनी पहली फिल्म की तो it was a bilingual film, Gujarati और हिंदी।
Gujarati मेरे ख्याल में।
तो हिंदी में वो बहुत बुरी तरह पिट गई फिल्म, लेकिन गुजराती में वो सिल्वर जुबली हिट हो गई। उन दिनों तो वो जुबलीज हुआ करती थी, आज की तरह वो वीकेंड नहीं हुआ करते थे।
होती थी।
तो उसमें सचिन और सारिका वो the lead pair, तो सारिका के बचपन का रोल किया था मैंने। And for that first film I got the best child actor award from Gujarat government.
वाह,
और वो लेने के लिए हम अहमदाबाद पहुँचे। तो थिएटर में फिल्म चल रही थी, तो वो मैनेजर को कहीं से खबर लग गई कि हम आए हैं, तो हमें बुलाया उन्होंने वहाँ पे, और इंटरवल तक हम बैठे। उसके बाद मेरा रोल ख़त्म हो जाता है उसमें, तो हम लोग निकल रहे थे। तो जैसे ही हम बाहर गाड़ी में बैठे तो किसी एक ने मुझे पहचान लिया। फिर वो गुजराती में शुरू हो गया, आजो आ नानी बेबी पल्लवी छे, केटला सरस काम करी। और मैं तो, मुझे ऐसा लगा कि मुझे सातवां आसमान मिल गया।
कि बस आज सब सपने पूरे हो गए।
बस एक ही बात का रंज था कि दादा थे नहीं ये देखने के लिए, वो बम्बई में थे। और मैं इतना ज़्यादा खुश हो गई कि मैं होटल पहुंचते साथ मैं कूदने लगी, टेबल से सोफे पे, सोफे से बेड पे। और बाबा मुझे कहते रहे मत कूदो मत कूदो, लग जाएगी। और हुआ यही, वो टेबल सरक गई, मैं गिर गई नीचे और मेरा पैर स्प्रेन हो गया। और वो अवार्ड लेने के लिए मैं ऊपर जा नहीं पा रही।
ओह my God,
तो मुझे इतना, मैं रो रही थी ऑडियंस में बैठे बैठे। So my father finally picked me up और मुझे वो स्टेज पे ले गए। तो मैंने वो मेयर के हाथ से मैंने अवार्ड ले लिया, बाबा के गोद में ऐसे ऐसे करके।
oh wow,
So this is how I entered films. I mean, it's really funny <laughs> when you look back.
क्या बात है। लेकिन आप और आपके भाई भी फर्स्ट जनरेशन एक्टर्स नहीं थे, ये कहीं ना कहीं फैमिली में चला आ रहा था।
जी।
थोड़ा सा अपने ग्रैंड पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स के बारे में बताइए हमको।
So ये सब फिल्मों का सिलसिला शुरू हुआ मेरी नानी से। उनका नाम था विमल घरसास और मराठी स्टेज से जुड़ी हुई थी वो। उन्होंने काफ़ी अच्छी, बहुत अच्छी लेखिका थी, बहुत अच्छी कविताएं लिखती थी वो। और मेरे नाना जी और नानी दोनों कांग्रेस के लिए उन्होंने बहुत काम किया। वो कैनवसिंग वगैरह करते थे छोटे छोटे शहर गांव में जाके। तो मेरी नानी उनके लिए वो कविताएं लिखती थी, उसको मेरी माँ भी चूँकि वो म्यूज़िक सीखी थी और सिखाती भी थी, सिंगर थी ख़ुद, तो वो धुनें बनाती थी और वो ऐसे गाने गा गा के वो लोगों को मतलब क्या कहते हैं वो जागरूकता फैलाना, वैसे उस तरह का बहुत काम उन्होंने किया है।
जागरूकता अवेयर, हाँ। वाह,
एंड उन्होंने काफ़ी सारा थिएटर किया, फिल्में की। सो नेचुरली उनकी दोनों बेटियां, मेरी माँ और मेरी मौसी, वो भी इसी फील्ड में आए। My mother was a singer, my aunt is a Kathak dancer.
ओह
तो और उन्होंने फिर फिल्में भी की, थिएटर भी करने लगी वो।
क्या बात है। और आपके फादर?
मेरे पिताजी प्ले राइट रहे पूरी ज़िंदगी and he was a drama producer. He started off with the great Bal Gandharva, उनकी नाटक कंपनी में वो काम करते थे पहले।
ओह
तो सभी लोग मतलब लगभग,
क्या बात, तो जीन्स में ही है, तो डीएनए है एक्टिंग
हाँ मतलब ऐसे ना ऐसे आना ही था। And now our fourth generation, मेरे बच्चे, अलंकार के बच्चे, उसकी दोनों बेटियां अभी एक्टर हैं। मेरा बेटा और बेटी दोनों इसी फील्ड में हैं।
दोनों। ओह
और मेरी बड़ी बहन जो है उनका बेटा भी इसी फील्ड में है, वो म्यूज़िक डायरेक्टर है, वो अभी जिंगल्स वगैरह करता है।
क्या बात है, अरे वाह। और कितना आसान ये, मतलब आसान रहा होगा ना उस समय जब आप लोग आए होगे, अलंकार या आप, तो कोई रोकने वाले वो सोच नहीं रही होगी कि नहीं नहीं बच्ची फिल्म में नहीं जाएगी या।
हाँ, नहीं वो उस तरह का नहीं था, लेकिन हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था घर से कि परफॉर्म करना है।
हम्म
मतलब जो बाकी लोग शायद यहाँ की चमक दमक देख के आते हैं और सब मन में एक ख्वाहिश लेके आते हैं कि हमें स्टार बनना है।
हम्म हम्म हम्म
स्टार क्यों बनना है? क्योंकि पैसे कमाने हैं, अच्छी अच्छी गाड़ियों में घूमना है, लोग हमें देख के सलाम ठोके और ये सब ऐशो आराम की ज़िंदगी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन हमने जब भी कभी ज़रा सी भी कहीं टेंट्रम्स वगैरह दिखाने की हमने कोशिश की तो हमको वहीं पे बिल्कुल मतलब ऐसे धरती पर उतार दिया जाता था एक सेकंड में।
रोक दिया गया। कोई इंसिडेंट है याद?
मैं ये शूटिंग चल रही थी, मेरे ख्याल से मृगनयनी की शूटिंग कर रही थी मैं, और मेकअप कर रही थी, तो मुझे असिस्टेंट आया बुलाने और मुझे वो आँख वाँख मैंने कुछ उसमें अलग तरह से की थी, तो मुझे टाइम लगता था मेकअप में। तो 9 बजे के शिफ्ट में वो 11 बजे आया बुलाने, तो मेरा ख़त्म ही हो रहा था मेकअप।
तो मैंने कहा मैं नहीं आऊँगी शॉट देने, मैं 9 बजे से आई हूँ, किसी ने मुझे चाय भी नहीं भेजी अभी तक। कहते अरे क्या बात कर रही हैं आप, अभी बिल्कुल मत आइए नीचे, मैं अभी चाय भिजवाता हूँ, तो चाय पी के ही आना नीचे, ऐसे करके निकल गया वो। अच्छा, it was I mean just a joke, ऐसे नहीं कि मैं नहीं जाने वाली थी। मेरे पिताजी पीछे बैठे थे, उन्होंने कहा ये क्या कहा तुमने अभी?
ओह
तो मैंने कहा नहीं कुछ नहीं बाबा, मैं ऐसे ही, हमारे टाइम पास चलता रहता है। तो कहते हैं ये टाइम पास की बात नहीं है, एकदम चेहरे पर जो रंग लगा है ना, वो पहले कैमरे के सामने जाओ, एक शॉट दो, अपना दिन पहले, सबसे पहले अपने दिन की शुरुआत करो, अपने काम पे जाओ, काम करो, उसके बाद जितने नखरे करने हैं ना वो कैमरे के पीछे करना। तो I turned around, I said Baba this is just a joke, I mean don't take it seriously. He said नहीं, जोक में भी ऐसे नहीं कि मैं शॉट नहीं दूंगी, ये तुम्हारे मुंह से कभी आना नहीं चाहिए। इतना सा मुंह बना के फिर पूरा दिन काम किया मैंने। But this was always the case. जैसे एक बार की और मुझे बात याद है, हमारे डिनर टेबल डिस्कशंस जो होते थे वो बड़े ख़तरनाक होते थे। तो तब जैसे फिल्म की ट्रायल वगैरह हुई, उसके बाद डिनर टेबल पे बैठ के हम सब लोग बात किया करते थे उसके बारे में। तो मैंने एक फ़िल्म की थी त्रिशाग्नि, तो वो देखने के बाद सब बैठे थे, सब तारीफ़ वारीफ़ हो रही थी, बहुत अच्छा किया तुमने, और उसमें वो तुम्हारा वो कॉस्ट्यूम बड़ा अच्छा था, या सब अच्छा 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 शुरू हुआ। सडनली शुरू हुआ एक एक करके कि वहाँ पे थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि तुम तो ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा बन संवर के खड़ी थी, वो ऐसे डेजर्ट की कहानी थी, वो थोड़ा सा रफ लुक चाहिए था उसमें करके एक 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 निकलने लगा। सडनली my नानी सेड, एक वहाँ पे एक सीन था कि जिसमें वो नीतीश को फोर्सिबली मंक बना दिया जाता है और उसके बाल शेव हो रहे हैं, और वो मैं देखती हूँ और मैं कमरा बंद करके मैं बैठ जाती हूँ नीचे रोते हुए। तो उन्होंने कहा तुम वो जो बैठी ना, वो जो शॉट में जहाँ पे उसका सर शेव कर रहे हैं, उसमें मुझे थोड़ी कम लगी इंटेंसिटी।
my God, इतनी बारीकी से घर में
तो मैंने कहा हाँ हाँ हाँ, राइट राइट। उस वक्त पता है क्या हुआ, अंधायुद्ध की मेरी शूटिंग थी और वो दयाल का फ़ोन पे फ़ोन आ रहा था और मुझे जाना था वहाँ पे, और ये मुझे छोड़ नहीं रहे थे, तो वहाँ वो प्रोडक्शन वाले सेट पे आए थे मुझे लेने के लिए, और मैं बहुत टेंशन में थी उस वक्त कि मुझे जाना है जाना है करके। तो याया कहते थे हम नानी को, तो उन्होंने कहा कि अच्छा अच्छा हाँ फिर then it's okay, एक काम करते हैं, डायरेक्टर को बोल देते हैं कि नीचे सबटाइटल दे दे कि तुम टेंशन में थी इसलिए तुम्हारी परफॉर्मेंस कम रही वहाँ पे, ओके। तो ऐसे पटाक करके <laughs> तो कभी कभी स्पेयर नहीं किया गया हमको।
<laughs> एकदम जमीन पर ला। But isn't that nice? अच्छा है।
It's wonderful, I think it's really wonderful कि घर से ही अगर आपको ऐसा क्रिटिसिज्म मिले तो आप कभी अपने काम को लेके आप एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते। और शायद इसीलिए वो एक जो हार्डवर्क करने की जो एक तमन्ना रही है हमेशा, वो कभी कम नहीं हुई।
ये हार्डवर्क के साथ साथ जैसी आप अभी भी दिखती हैं ना, मुझे लगता है आपकी पर्सनालिटी अब आज मुझे पता चल रहा है कि ये किस वजह से है। नहीं तो इतना लंबा किसी का करियर हो, 3-3 नेशनल अवार्ड्स हों, तो बिहेवियर में बहुत बदलाव आ सकता है, इंसान बदल सकता है। लेकिन अगर शुरू से वो संस्कार दिए गए हों तो फिर आप ठीक रहते हैं, <laughs> आपकी जड़ें ठीक रहती हैं।
करेक्ट, आपकी नींव सही होनी चाहिए। <laughs>
अलंकार जी ने बहुत फिल्में की पर उसके बाद छोड़ दिया, और दूसरी तरफ आप लगी रही लगी रही लगी रही, अपना चलती रही।
हाँ,
ये कैसे हुआ दोनों में फर्क?
हमारी इंडस्ट्री में आपने अगर देखा हो तो ज़्यादातर जो भी चाइल्ड स्टार रहे हैं, लड़के खासकर, उनका बड़े होने के बाद उनका कुछ करियर बना नहीं।
हाँ, और ज़रूरी नहीं कि वो सफल भी हो, बहुत मतलब चलता है।
हाँ, क्योंकि एक प्री रिक्विजिट जो होता है एक चाइल्ड एक्टर को, वो बहुत ही क्यूट दिखना होता है।
हम्म हम्म
अब बड़े होने के बाद आपको जब हीरो चाहिए तो वो हीरो तो हैंडसम होना चाहिए, तो वो डैशिंग होना चाहिए।
हम्म
अब ये बेचारे वैसे ही चॉकलेट बॉय <laughs> बन जाते हैं, तो इसलिए शायद इनका करियर कहीं उस दिशा में जैसे होना चाहिए हुआ नहीं। आप सचिन का किस्सा ले लीजिए, आप जूनियर महमूद का किस्सा ले लीजिए, इतने बेहतरीन actor Satyajit, they were such wonderful child actors, even Master Raju for that matter.
हम्म। child actors या Hmm.
But after they grew up एक हुआ नहीं। और दादा का स्ट्रगल तो मैंने अपनी आंखों से देखा है। बहुत अनफॉरगिविंग इंडस्ट्री है ये, और मैं इसीलिए I always keep myself very detached from it. दादा जब मतलब बहुत बड़े जब स्टार थे तो उनके हर बर्थडे पे इतने बुकेज आते थे घर पे, इतने चॉकलेट्स आते थे बचपन में, दिवाली में बुकेज आते थे, गिफ्ट्स आ रहे हैं, मतलब दुनिया भर का ऐसे लगता था कि हमसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कोई व्यक्ति है ही नहीं इस धरती पर।
बचपन में।
और धीरे धीरे जैसे ही वो बड़े होने लगे, एक ऑकवर्ड एज आ जाती है, वो बच्चे नहीं तो मूछें निकलने लगी, तो उस ऑकवर्ड एज में फिर काम भी बंद हो गया क्योंकि he wasn't looking a child any more. तो धीरे धीरे वो बुके भी बंद हो गए, फिर वो गिफ्ट्स कम होने लगे, फिर होते होते वो भी बंद हो गए। अब नए सिरे से आप शुरू करो, जिनके साथ आपने इतने सालों से काम किया है, जिन्होंने आपको बिल्कुल स्टार की तरह ट्रीट किया है, आप उनके पास जाओ और काम मांगने, तो वो कहीं पे बहुत ज़्यादा आपको तोड़ देता है अंदर से। तो दादा ने बहुत कोशिश की लेकिन उसका मन नहीं मान रहा था। और फिर उस वक्त पे then he got into computers and वो कुछ लैंग्वेजेस वगैरह शुरू की उसने।
और फिर नमिता मेरी भाभी जो है वो आई उनके जीवन में, फिर प्यार हो गया और वो वहीं रहती थी। So then he took a decision कि मैं अमेरिका चला जाऊंगा, and that's how he left, and he just left everything.
आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन कही कि बहुत ही अनफॉरगिविंग इंडस्ट्री है ये। कभी आपको अपने किसी एक्सपीरियंस से ऐसा फील हुआ कि
नहीं, क्योंकि मैंने,
I don't belong here, या ये जैसे आपने कहा मैं डिटैच रहती हूँ उससे?
हाँ नहीं, I have never belonged here. मतलब मैंने कभी अपने आप को, I mean I am part of the film industry, लेकिन ये इंडस्ट्री मेरे लिए कभी कुछ करेगी या मेरे पीछे खड़ी होगी या यहाँ के लोग मेरे अपने लोग हैं, ऐसा मैंने कभी सोचा ही नहीं। और इसीलिए मुझे कभी उस बात की तकलीफ़ भी नहीं हुई जो kashmir files और ताशकंद और बुद्धा के वक्त जो भी हुआ, तो I was expecting it throughout. तो मैंने विवेक को पहले से ही बोल के रखा था कि this is how it is, और मेरा एक्सपीरियंस रहा है, जो मैंने देखा है अपने आँखों के सामने लोगों के साथ होते हुए, बस आप अपना काम करो और निकल जाओ।
घर जाना।
ये उसके बाद ये मत सोचो, यहाँ पे दिल के रिश्ते नहीं बनेंगे आपके, यहाँ पे सिर्फ काम के रिश्ते बनते हैं। जब तक आप हैं, आपका नाम है, तब तक आपके रिश्ते रहेंगे। और ये
और जो बेस्ट फ्रेंड्स वगैरह होते हैं सब दिखावा होता है।
पता नहीं, मेरे तो कोई फिल्म इंडस्ट्री में कोई बेस्ट फ्रेंड्स तो है नहीं, मेरे जो भी हैं वो उसके बाहर के हैं। तो I really don't know, क्योंकि मैं वैसे देखा जाए तो रिचा, मैं उसकी जो अंडरबेली है उसमें भी घुसी नहीं ना कभी। मैं हमेशा बाहर से ही मैंने देखा है, क्योंकि मेरी एक जो रुचि रही है एक तरह की फिल्म करने की, वो भी तो अलग ढंग की फिल्में थी, वो भी तो कभी हार्डकोर कमर्शियल फिल्में नहीं थी, तो मैं उसमें उस सर्किट में अंदर घुसी ही नहीं कभी।
और बच्चे जब काम करते हैं तो कई बार ये सवाल उठता है कि चाइल्ड आर्टिस्ट से इतना काम कराया जाना चाहिए या नहीं, इनकी पढ़ाई का समय है, बचपन खो जाता है। तो क्या आपको लगता है कि आपने इतना काम किया तो आपने वो बचपन एंजॉय नहीं किया जो दूसरे बच्चे करते हैं?
नहीं, मैंने खूब किया एंजॉय, क्योंकि मैंने बहुत कम फिल्में की।
अच्छा।
मैंने कुछ 20-22 फिल्में की एज अ चाइल्ड एक्टर। और नहीं, पर चाइल्ड एक्टर का काम कितना होता है, 4-5 दिन का होता है एक पर फिल्म।
काफ़ी होती है नहीं?
तो एक 10-12 साल में मैंने कुछ इतनी अगर फिल्में की, तो वो तो बहाना था हमें स्कूल ना जाने का।
अच्छा।
<laughs> तो that was a good thing to happen. But my parents were very strict about our education, तो हम किताबें ले जाते थे और शॉर्ट के बीच में फिर पढ़ाई करो, फिर होमवर्क होता था हमारा।
पढ़ाई करो।
और हमको स्पेशल परमिशंस मिली हुई थी स्कूल से कि शूटिंग हो तब ये स्कूल नहीं आएंगे, तो स्कूल में। फिर वो अलग टेंशन रहती थी वहाँ, कुछ कुछ टीचर्स जो थी वो, अच्छा बेटा हाँ अभी तुम स्टार बने हो, अभी आओ बायोलॉजी में आओ फिर दिखाते हैं, तो ये भी होता था।
टारगेट पे रहते, निशाने पर।
बट ठीक है सब, that's all part of life.
चलिए, तो एज अ चाइल्ड एक्टर आपने 22 या 25 फिल्में करीब की, उसके बाद एक्टिंग को प्रोफेशन की तरह लेना है। अब वो आर्किटेक्ट वाला सपने का क्या हुआ? ये मौका कब आया है सोचने का कि अब ये पकड़ लिए रहा, अब इसी पर चलना है?
My father had sat me down. मैं जब 9th में थी तब, हाँ, तब उन्होंने मुझे बिठाया था एक दिन कि क्या सोचा है फ्यूचर के बारे में।
अच्छा, 9th में ही है।
तो मैंने कहा कुछ नहीं, क्या सोचना क्या है। <laughs> तो he said नहीं, क्या काम करना चाहती हो, अगर तुमको फिल्मों में ही काम करना है, एक्टिंग ही तुमको करनी है तो उस हिसाब से बताओ, कुछ अलग करना है तो then we'll focus more on your academics. तो मैंने कहा नहीं, मुझे तो एक्टिंग करनी है। इसे बिल्कुल सोच लो, then there is no turning back, क्योंकि इसके आगे 10th है तुम्हारी। So I said no, I want to act.
ओह,
बस that was done. उसके बाद मुझे कभी पूछा नहीं उन्होंने दोबारा, और प्रोजेक्ट्स आते गए। बस वो थोड़ा सा <laughs> नाखुश ज़रूर थे कि मैंने कमर्शियल फिल्मों में ज़्यादा मैंने नहीं की, क्योंकि उनको तो see that's all he understood, because उस वक्त पे जब दादा छोटे थे या उन्होंने जब थिएटर वगैरह किया है तब एक ही तरह की फिल्में बनती थी।
नहीं किया ना, ये मेरा सवाल था।
ये 1971 या 72 में शायद ये पैरेलल सिनेमा मूवमेंट शुरू हुआ पूरा। एंड मैं 16 साल की थी जब मैंने श्याम बेनेगल के साथ एक फ़िल्म की जिसका नाम था Susman. It was based on the weavers of Pochampally, Hyderabad. तो मैं कभी कभी सोचती हूँ कि एक वो बहुत इम्प्रेशनेबल एज होती है, और श्याम बेनेगल ने मतलब मुझे इतना ग्रूम किया है उन्होंने, not just as a director but as a father figure. I didn't just grow as an actor in his company, पर मुझे याद है मैं 16 साल की उम्र में मिल्सन बून <laughs> पढ़ती थी, तो मैं एक दिन पढ़ रही थी सेट पे, तो उन्होंने आए वो और मुझे कहते हैं young lady what is this crap that you are reading.
मिल्सन बून।
तो मैं कह रही हूँ Shyam uncle this is a very good romantic novel. <laughs> तो वो कहते हैं first of all this is not a novel, this is trash. <laughs> कहते हैं I will give you a good book. तो गए अपने कमरे में, ओ हेनरी की शॉर्ट स्टोरीज़ की बुक ले आए और मेरे हाथ से ऐसे निकाला, कहते throw it in the garbage और ये पढ़ो।
हाँ,
And I started reading it, मुझे I enjoyed it. मैंने कुछ दो रात में ही वो ख़त्म कर दी। तो फिर खुश हो गए। फिर मुझे वो दूसरा नॉवल दिया उन्होंने, साकी का नॉवल दिया।
ओह, अच्छी बुक्स थी,
ऐसे करते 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 ही स्टार्टेड, मेरी ग्रूमिंग पढ़ने की तरफ उनकी वजह से हुई।
क्या बात।
फिर मेरे साथ वो सिनेमा डिस्कस करते थे, कि तुमने कौन सी फिल्में देखी है, तो मैंने हिंदी फिल्में देखी थी तब, और मराठी, हिंदी और जो कुछ थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी फिल्में तब रिलीज़ हुआ करती थी अपने यहाँ, कोई क्रेजी बॉयज सीरीज़ और टावरिंग इन्फर्नो, और he said these are not the films you watch.
हम्म या मराठी मेरे ख्याल से ना। हाँ हाँ।
फिर मुझे लिख के दी, मैंने कहा मिलेंगी कहाँ पे, तो फिर कुछ उन्होंने कहा वीडियो लाइब्रेरीज़ हैं वहाँ पे तुम चली जाओ, VHS मिलते थे तब।
हम्म।
So he introduced me to world cinema, उनकी वजह से मैं अच्छा सिनेमा देखने लगी।
क्या बात,
तो एक ओवरऑल होलसम डेवलपमेंट एक होती है ना कैरेक्टर की, वहाँ पे मेरी हुई।
क्या बात।
अब मैं सोचती हूँ कि इनकी जगह अगर मैं रमेश सिप्पी के साथ काम करती या सुभाष घई के साथ काम करती, बिल्कुल हाँ, दोनों ने, तो पता नहीं आज मैं कहीं और होती, अच्छा बुरा मैं नहीं जानती, लेकिन कहीं और होती इतना पक्का है।
एक ज़िंदगी ने अलग मोड़ ले लिया होता है, ज़िंदगी या करियर कह सकते हैं।
So my father was very unhappy when I kept saying no to commercial films, क्योंकि मुझे मज़ा नहीं आता था। मैंने की भी वो तहलका, पनाह, मुजरिम, ऐसे कुछ की मैंने फिल्में, बट जो माहौल पैरेलल सिनेमा के सेट पे मिलता है और जिस तरह की बातें वहाँ पे होती हैं, it's everything related to your work, and ऐसा लगता है कि आप और कुछ सीखें और जानें और बातें करें ये लोग।
बट आपको ये एहसास कभी नहीं हुआ कि हाँ यहाँ मुझे पैसे नहीं मिल रहे, उतने नहीं मिल रहे या उतनी फेम नहीं मिल रही जितनी अगर मैं कमर्शियल सिनेमा करूँगी तो मिल सकती है?
नहीं, क्योंकि पैसे कमाने के हिसाब से मैं कभी फिल्म इंडस्ट्री में आई ही नहीं थी। जितनी ज़रूरत थी उतने तो मिल रहे थे, उससे ज़्यादा ही मिल रहे थे बल्कि। तो ऐसा नहीं था कि अच्छा उस वो मतलब 18-19 साल की उम्र में ये भी तो नहीं होता ना कि आप कल को शादी करेंगे, आपको बच्चों के लिए कुछ करना है, ये थॉट्स तो बाद में आते हैं। तो वो जब ख्याल आने लगे तो then I decided to become a producer. तब मैंने arohan सीरियल बनाया सबसे पहले।
जी।
तो उसके बाद then I decided to diversify into a lot of other things.
लेकिन फिर भी कमर्शियल सिनेमा ने नहीं खींचा आपको?
नहीं, मेरा दिल नहीं मानता वहाँ पे, पता नहीं।
प्लेज कमर्शियल सिनेमा के साथ साथ शुरू हुए, स्टेज एक्टिंग?
हाँ, प्लेस तो मैंने बचपन से ही शुरू कर दिए थे। My last play although I did was when I was in my 10th standard, और वो प्ले मैंने छोड़ा आफ्टर अबाउट 100 शोज। उसके बाद मैंने थिएटर नहीं किया है।
अच्छा,
हाँ, I couldn't go back to theatre because बहुत करता है, लेकिन उसके बाद हुआ क्या कि मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गई थी with my work, and I was, सांस लेने की फुर्सत नहीं थी।
कभी मन नहीं करता जाने का?
मेरी शादी भी हुई तब मुझे याद है मैंने अपने सारे, I was working 28-29 days a month, और मैंने सारे डायरेक्टर्स को मतलब ऐसा मस्का मार मार के सबको कहा था मेरी नई नई शादी हुई है, मैं प्लीज़ 1 घंटा लेट आऊँगी और 1 घंटा जल्दी जाऊँगी। तो everybody had agreed to that. तो मैं 10 10:30 बजे पहुंचती थी और मुझे शाम को 7:30 7:45 बजे तक पैकअप कर देते थे। So that this is how my first year of marriage was.
So busy.
तो मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी, तो उसमें मैंने कहा थिएटर में और becomes very becomes a big responsibility, क्योंकि वो उसी टाइम पे शुरू होना होता है। And then after the children came along, मुझे ऐसा लगा कि मैं अगर इनको मेरी ज़रूरत पड़ी, अगर कुछ हो गया तो बच्चों को मैं सेकंड प्रायोरिटी या थर्ड प्रायोरिटी पे नहीं रख सकती।
जी।
सो उस वक्त मैं ना करती रही प्लेस के लिए। And then I think after that it just everybody kind of assumed that I won't do it. Although now I feel that my हाँ, because now that the kids are all grown up, I don't have to be a 24/7 mother.
कभी ट्राई करना चाहिए,
So I can have my own time, yeah.
तो सोचा जा सकता है अब। <laughs> एक बात बताइए, इतना सब हो गया, इतना कर लिया, थिएटर भी कर लिया, फिल्में कर ली, कभी ये ज़रूरत महसूस नहीं हुई कि एनएसडी में एक बार अप्लाई करके देखें, एक फॉर्मल ट्रेनिंग ले लें कहीं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा या कहीं से भी सीख लूँ एक्टिंग?
<laughs> नहीं, क्योंकि मुझे without any modesty I know acting. <laughs> हाँ, मैं सिखा नहीं पाती एक्टिंग क्योंकि मैंने वो थियरी उसकी कभी सीखी नहीं है।
सीखी नहीं,
मैंने ट्रायल एंड एरर से सीखा है सब कुछ, but
on the job training.
on the job training हुई है and I know acting really well to a point where मैं अपने को एक्टर्स से भी कभी कभी कहती हूँ, हमारे जो सेट पे एक्टर्स होते हैं मैं उनके भी कैरेक्टर्स पे काम करती हूँ। तो मतलब यहाँ ऐसा बोला नहीं जाता, but I don't see any shame in saying that कि because I have spent so many years, I think I am a very good professional who knows her job very well. तो अभी दोबारा जाके एक्टिंग की ट्रेनिंग मैं नहीं ले सकती। हाँ, मैं कभी कभी ये ज़रूर सोचती हूँ that maybe I need to learn a little bit about direction because that is one area where I am very weak. पर मैं अभी खुद थोड़ा सा एक्सपीरियंस कर रही हूँ with each of our production. तो behind the camera is another world altogether, so <laughs> very challenging.
चलिए, आपके प्रोफेशनल करियर का एक बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन था और मुझे लगता है हम लोग when we were growing up तो पैरेलल सिनेमा तो नहीं देखते थे, बट मुझे अगर pallavi joshi सबसे पहले याद है तो antakshari. लेकिन उसके बारे में बात करने से पहले मैं आपसे एक पर्सनल सवाल पूछना चाहूँगी।
Yeah.
ग्रोइंग अप ईयर्स में आप कैसी थी? ज़िद्दी, स्टबर्न, किस तरह की एक यंग गर्ल थी आप जब?
<laughs> I was impossible. Impossible is probably not enough of a word.
was ना, एम तो नहीं ना, वॉज ही था ना।
<laughs> Was था। मैं बहुत ज़्यादा हेडस्ट्रॉन्ग थी, आर्ग्यूमेंटेटिव थी, बहुत ही रैबिड फेमिनिस्ट थी और कभी हार ना मानने वालों में से थी और I would never let anyone win an argument. मतलब मैं खुद कभी कभी सोचती हूँ अपने बारे में कि मुझ में कितना ज़्यादा चेंज आ गया है। It just seems as if I am like two different people now. But and I was extremely talkative.
Okay, अब तो शाह,
मैं अभी जितना चुप अभी रहती हूँ उतनी मतलब मुझे बाबा आके बोलते थे कान में आके कि पल्लवी चुप हो जाओ, अभी बहुत हो गया। मतलब अब मुझे समझ में ही नहीं आता था कि मैं कितना बोल रही हूँ। Constant jabber jabber jabber, and on any subject I had an opinion.
क्या बात है।
Highly opinionated person.
और उससे आप बहुत अब बदल गई है ना?
कंप्लीटली बदल गई हूँ मैं। मतलब कभी कभी मुझे <laughs> मैं खुद को जब अकेले में बात करती हूँ, I keep मैं अपने आप को मारती रहती हूँ कि where is that Pallavi gone, why are you so sedate in life now, wake up.
ये मैंने ये सवाल इसलिए पूछा क्योंकि आपको कुछ सुनवाना चाहती हूँ मैं,
<laughs> अच्छा,
नमस्कार, मेरा नाम पद्मश्री है और मैं पल्लवी की बहन हूँ।
oh my God,
Pallavi Joshi एक बहुत अच्छी कलाकार है, 3-3 नेशनल अवार्ड्स जीत चुकी हैं, बहुत अच्छा गाती भी हैं और अपने पति विवेक अग्निहोत्री के साथ मिलकर अच्छी अच्छी फिल्में बना रही है। पल्लवी बचपन से बहुत निडर रही है। हम उसको शेरनी कहते थे। उसे किसी चीज़ का डर नहीं लगा, किसी चीज़ में उसको झिझक नहीं हुई। जो बात उसको करना ठीक लगी उसने की। अगर कभी माँ या बाबूजी ने उसको टोक दिया कि ये मत करो, तो वो उसका कारण पूछते कि क्यों नहीं करूँ, मुझे बताइए क्या बुराई है इसमें। और अगर उन्होंने बताया और उसको वो बात उसके पल्ले पड़ गई कि हाँ बाबूजी ठीक कह रहे हैं, तो मान जाती थी। पर अगर उसको ऐसे नहीं लगा तो वो आर्ग्यूमेंट करते रहती कि नहीं, मुझे नहीं लग रहा कि आप ठीक बोल रहे हैं, आप मुझे ठीक ठीक बताइए कि ये बात क्यों नहीं करनी चाहिए। जो उसको ठीक लगता है वो करके रहेगी। और अभी फ़िलहाल उसने जो कुछ फिल्में निर्माण की हैं वो इस बात का सबूत है कि उसको जो ठीक लगता है वो करती है। हम तीनों भाई बहनों में वो सबसे छोटी ज़रूर है, पर मेरी सबसे छोटी और मेरी लाडली बहन आज जो इतनी बड़ी हो गई है, इसका मुझे बहुत फ़ख्र है।
so sweet. I'll have to give her a party now.
<laughs>
<laughs> अरे वाह।
इसलिए मैंने आपसे पूछा कि आप कितनी ज़िद्दी हैं।
<laughs>
बट अब उतनी ज़िद्दी नहीं है, अब उतनी
नहीं, पता नहीं, बच्चों ने बहुत कुछ सिखा दिया, <laughs> इतना पेशेंस सिखा दिया। विवेक और बच्चे <laughs> तीनों ने मिलके पूरी मतलब पर्सनालिटी मेरी बदल गई उसके बाद।
बदल दी। चलिए वो antakshari पर आते हैं।
ओके,
वो कैसे मतलब सोचा, ठीक है म्यूज़िक सीखा था वो सब था, लेकिन antakshari करना है, ये डिसीजन कैसा था, कैसे लिया और ये एक्सपीरियंस कैसा रहा?
वेल, antakshari तो was like the top most show at that point.
अरे मुझे याद है हम देखते थे।
तो मुझे कहीं से खबर आई थी उड़ती उड़ती कि मुझे वो antakshari में एज अ होस्टेस मुझे लेना चाहते हैं। Then I said of course I would love to do it ना, इतने गाने का मौका मिलता है। So my mother was very iffy about it. She said नहीं, तुमने रियाज नहीं किया है बड़े दिनों में, तुम अपने एक्टिंग में बिजी रहती हो, गले को रियाज चाहिए, तुमको 3 गाने गाने हैं हर एपिसोड में। तो हमारा ओपनिंग, क्लोजिंग और एक क्यू का गाना होता था, ऐसे 3 गाने होते थे।
गाना होता था।
और दिन के 3 एपिसोड शूट करते थे हम, और पूरा शेड्यूल हमारा 16 एपिसोड का होता था, जो कि 5-6 दिन में हम लोग शूट करते थे। अब 16 × 3 उतने गाने, और उसमें आधे आधे डिवाइड कर लो, कुछ सोलो अनु जी के, कुछ सोलो मेरे, कुछ हमारे डुएट्स। और फिर सबसे ज़्यादा ज़रूरी antakshari के लिए था your speed and आप कैसे रिकग्नाइज करते हैं और वो लिरिक्स आप सही गाते हैं कि नहीं। तो ये पूरा दिन हम लोग गाते ही रहते थे। So I remember the first day there was this friend of mine, Ashwin, he was doing the sound. तो my mother came to the sets, तो अश्विन ने पूछा उनको, आंटी अच्छा गाती है ना पल्लवी? So my mother was like हाँ antakshari के लिए ठीक है।
हाँ।
<laughs> सबकी लेवल कर दी थी उन्होंने, मेरी, शो की, डायरेक्टर की, अन्नू कपूर की, सबकी।
अब वो <laughs>
<laughs>
ओके, सो फिल्में चल रही थी और बहुत काम मिल रहा था, साथ में antakshari भी हुआ, फिर टीवी सीरियल्स भी शुरू हो गए। कभी कभी लगता है कि नहीं हम बड़े स्क्रीन के कलाकार हैं, अब तो खैर बहुत हो गया, अब तो सब ओटीटी पर आ रहे हैं, लेकिन उस समय was it a difficult decision कि अच्छा टीवी करना है नहीं करना है?
Yeah, lot of people had told me कि टेलीविज़न मत करो तो तुम्हें फिल्में नहीं मिलेंगी, जो कि हुआ। मेरी फिल्में मुझे मिलना बंद हो गया था, लेकिन फिल्में मुझे जो मिल रही थी उसमें कुछ करने लायक तो था नहीं। तो कहीं किसी कोई सिस्टर रोल मिल रहा है, कहीं कुछ मिल रहा है, तो I wasn't happy with the roles that I was getting. और टेलीविज़न एक इतना नया मीडियम था उस वक्त कि सब लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे थे उसके साथ। कोई उसे थिएटर की तरह ट्रीट कर रहा था, कोई फिल्म की तरह ट्रीट कर रहा था, कोई किस तरह, कोई किसी तरह। तो बहुत एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे एंड अच्छे अच्छे डायरेक्टर्स आ रहे थे तब। गोविंद जी ने तमस बनाया, Ramesh Sippy of course made Buniyaad, there was Sudhir Mishra, then बहुत सारे, Amol Palekar did television.
नींव उड़ान सारे, हाँ।
There were so many good directors who were turning to television. Basuda, हाँ, चाणक्य बनी थी तब, बासु चैटर्जी मेड रजनी, यश चोपड़ा की एक आईना नाम की सीरियल, आईना नहीं दर्पण नाम की सीरियल आया करती थी।
Chanakya, चाणक्य द्विवेदी जी, दर्पण।
So there were a lot of shows and a whole bunch of great directors of India were making television. और उसमें कैरेक्टर्स भी अच्छे मिल रहे थे, कहानियाँ भी अच्छी थी, तो मुझे उसमें ज़्यादा मज़ा आने लगा फिर।
मैं सोच रही हूँ कि कितने सारे लोग ऐसे थे एक्टर्स, शाहरुख हो, मनोज वाजपेयी, आशुतोष राणा, जो टीवी करके फिल्मों में आए थे।
करेक्ट, टीवी में आई।
आप फिल्में करके <laughs> टीवी में आई थी।
तो my last film that I did was in 1995 called Making of the Mahatma, जिसमें मैंने कस्तूरबा का रोल किया था। After that my next film after that was in 2010. 15 years I didn't do any film. और वो फिल्म भी ऐसे हुई, रेणुका शाहने ने डायरेक्ट की थी वो film, and she had run the script by me. उसके माँ की बुक पे, वो शांता गोखले की बुक पे बना रही थी वो, रीटा वेलिनकर बुक का नाम है। So movie was called Rita. And then एक दिन मुझे फ़ोन किया उसने एंड she said, अरे Palla, I have been discussing for so many days with you, मेरे दिमाग में ही नहीं आया, will you do my film? मैंने पढ़ी स्क्रिप्ट, मैंने कहा बहुत अच्छी स्क्रिप्ट है यार, बहुत मज़ा आया, पर मुझे कौन सा, which character do you want me to play? तो कहती है Rita, what else?
Rita,
I said are you mad? मैंने कहा मैंने 15 साल से फिल्म नहीं की है। तो she said no no, I want you to play the main role. तो मैंने कहा नहीं नहीं, I won't do it. तो विवेक वाज लाइक तुम पागल हो गई हो क्या, इतना when you getting an opportunity, you been dying to do films.
come back to
So then I was very scared. I said I am completely out of touch, what if I fail, what if I don't do justice to the character? तो ये said ऐसे थोड़ी होता है यार, you're an actor, करो ये। तो मैंने बहुत डरते डरते finally I approached the character, but then first day on the sets, within 10 minutes I was like हाँ this is, ये तो अपना, हाँ अपना ही खेत है।
comfortable है, ये तो मेरा इलाका है।
<laughs>
चलिए, तो बहुत देर से विवेक की बात हो रही है, अब हम जानना चाहेंगे कि vivek agnihotri से आप कब, क्यों और कैसे मिली?
क्यों ये तो पता नहीं <laughs> कब कब और कैसे बता सकती हूँ।
नियति में था।
विवेक के बारे में मैंने सुन रखा था, we had friends in common, और मेरी एक बहुत अच्छी सहेली है नीना नाम से। तो विवेक उन दिनों एडवर्टाइजिंग किया करते थे, तो नीना विवेक का प्रोडक्शन करती थी। जहाँ इनकी पार्टी होती थी मुझे बुलाया जाता था। अब फॉर सम ऑड रीज़न मैं कभी गई नहीं, क्योंकि back in those days I think advertising और फिल्मों में बहुत अंतर हुआ करता था उसके प्रोफेशनल्स में। एक तो अलग दुनिया थी, थोड़े हमें एडवर्टाइजिंग वाले थोड़े सूडो लगते थे, और एडवर्टाइजिंग वालों को लगता था कि अरे ये फिल्मी लोग हैं, ये हमारे स्टैंडर्ड के नहीं है।
अलग दुनिया जैसे।
फिर एक दो बार ऐसे भी हुआ कि मेरे यहाँ कुछ पार्टी थी तो विवेक मेरे घर के नीचे आए और ऊपर नहीं आए, ये सोच के कि यार कौन जाए, सो छोड़ो ना। And then one day suddenly we were, एक रॉक कॉन्सर्ट हो रहा था बॉम्बे में, ब्रबॉन स्टेडियम में। So all the friends we all huddled together, दो जीप्स में, ओपन जीप्स में जा रहे थे हमने, खूब मस्ती करते हुए पहुँचे और देखा तो एक सज्जन वहाँ बैठे हुए थे सीढ़ियों पर। सो मैंने कहा ये कौन आदमी है, अपनी जीप की तरफ देख रहा है, कौन है कौन है। तो इतने में नीना गई है, किसी आए विवेक how you, तो मैंने कहा अरे ये है vivek agnihotri. <laughs> अच्छा अच्छा। तो इस तरह से हमारी पहली मुलाकात हुई।
एंड वो देखा, रॉक कॉन्सर्ट वगैरह हो गई, उसके बाद डिनर कर रहे थे हम लोग एंड we started talking, काफ़ी कॉन्वर्सेशन, बहुत फ्लूइड कॉन्वर्सेशन रहा। And as we were leaving, Vivek तब एक as a paying guest Bandra में रहते थे कहीं, which was very close to my place. तो इनको ड्रॉप किया पहले, तो he just flashed out his visiting card, give it to me, if ever you are in mood for good food in Delhi, call me.
हाँ, अच्छा दिल्ली।
तो हाँ, तो दिल्ली में रहते थे तब। तो मैंने कहा ओके ओके, अच्छा करके मैंने पर्स में रख लिया card. And then there was, मतलब कुछ हुआ ही नहीं। उसके बाद मैं गई थी तुर्कमेनिस्तान एक फिल्म फेस्टिवल में, and after that I came to Delhi for my work and I was stuck here because मैं काम की वजह से अटक गई थी। एंड उन दिनों I used to stay at my मौसी's place, वो ग्रेटर कैलाश में रहती थी। वो 3-4 दिन पता नहीं मियाँ बीवी दोनों को क्या हो गया था, वो झगड़ा ही कर रहे थे दोनों। 3-4 दिन से मैं परेशान हो गई थी। मैंने कहा क्या करूं, तो मैं गई रूम में, मैंने अपना पर्स साफ कर रही थी, इतने में मुझे कार्ड दिख गया विवेक अग्निहोत्री। मैंने कहा चलो इसको फ़ोन करते हैं, this is a good out for me.
<laughs> Time pass करते हैं।
तो मेरी शाम की फ़्लाइट थी, तो मैंने दोपहर को ही फ़ोन कर लिया। तो विवेक सर मैं गाड़ी भेज रहा हूँ, तुम ऑफिस में आ जाओ। तो मैं गई ऑफिस में, फिर बातचीत वगैरह हुई, वहाँ से मैं एयरपोर्ट निकल गई। Then he came to Bombay. फिर वो एक सिलसिला मिलने जुलने का शुरू ही हो गया। और somewhere down the line I guess we realized that oh, this is turning out to be something more.
क्या बात है। बट बाहर से अगर मैं देखूं तो बहुत अलग लोग नहीं हैं आप। जैसे आपने भी कहा कि मुझे अब बिल्कुल सोशल मीडिया से आप दूर हैं, और मैं नोटिस करती हूँ बहुत लो प्रोफाइल आप मेंटेन करती हैं। हम लोग जब रिसर्च के लिए ढूंढ रहे थे ना, आपके इंटरव्यूज ही नहीं मिल रहे थे मुझे। और विवेक अग्निहोत्री आज की तारीख में अगर मैं देखें तो सोशल मीडिया पे सबसे कंट्रोवर्शियल लोगों में से एक है। कुछ ना कुछ वो उनके ट्वीट से हंगामा हो जाता है, उनकी फिल्मों से भी हंगामा हो जाता है। तो क्या घर में भी आप दो इतने अलग पर्सनालिटीज़ हैं आप लोग?
हाँ, हम हैं तो बहुत अलग, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि घर में भी वो वैसे ही <laughs> लेकिन जब तक फ़र्क ना हो तब तक रहेंगे कैसे साथ में, क्योंकि हर चीज़ पे अगर दोनों पति पत्नी राज़ी होने लगे, yes darling whatever you say, हाँ बेबी whatever you से, तो मेरे ख्याल से तो लाइफ बहुत बोरिंग हो जाएगी उसके बाद।
कंट्रोवर्सीज क्रिएट करते हैं।
तो कहीं कहीं पे थोड़े डिसएग्रीमेंट्स, थोड़े डिबेट्स होना, कभी कभी झगड़ा होना, because the making up of झगड़ा after that is the most beautiful thing. तो ये सब होते रहना चाहिए। ये मेरे ख्याल से this is what life is all about. And आप इतने दो डाइवर्स पर्सनालिटीज़ होने के बावजूद जब आप एक साथ एक साथ चलने की जब आप ठान लेते हैं तो life anyway is full of adventures. तो आपको पता है कि आपको वो जो एक वो नहीं जो बीम बार पर जिमनास्ट्स चलते हैं, तो वैसे आपको बैलेंस मेंटेन करके चलना ही पड़ेगा, अदरवाइज ऐसे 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 होने के चांसेस है नहीं।
क्या बात,
So I think it's fun to do that, to know that you can not take even one wrong step.
क्या बात है। लेकिन एक बात बताइए ना, एक बिल्कुल ठेठ मराठी बोलूँगी, ठेठ मराठी कोंकणस्थ लड़की और इधर यूपी एमपी का लड़का मिल गया, तो वो एडजस्टमेंट्स में कुछ कल्चरल प्रॉब्लम, वो कुछ प्रॉब्लम आई?
हम दोनों को नहीं हुई, मेरी फैमिली को हुई थोड़ी विवेक के साथ एडजस्ट करते हुए, बट मेरे पिताजी को खासकर।
और बहुत छोटी छोटी आदतों में वो डिफरेंस दिखाई देता है।
हाँ, मतलब, और मुझे इतना परेशान किया है दोनों ने छोटी छोटी चीज़ों को लेके। लेकिन और मैं बिल्कुल जब शादी हुई तब मैं बिल्कुल तैयार थी कि अब मैं दोनों को दिखा दूंगी कि चाहे जो हो जाए ये मेरे पिताजी है और चाहे जो हो जाए ये मेरे पति है। और जैसे ही शादी हुई दोनों ने छोड़ दिया, क्योंकि विवेक को लगा कि अब तो ये मेरी बन ही गई है, मुझे क्या प्रॉब्लम है। और बाबा ने सोचा अब क्या कर लूँगा मैं, अभी तो बेटी ब्याह कर चली ही गई। तो मैं बिल्कुल जैसे तैयार थी पूरे अपने ग्लव्स वव्स पहन के, उसका कुछ फ़ायदा ही नहीं हुआ उसके बाद। लेकिन पहले बहुत परेशान किया दोनों ने।
चलिए, तो आपको कुछ सुनवाया जाए?
कितने हैं आपके पास ऐसे <laughs> बॉम्ब्स मेरे लिए?
देखिए
मेरा नाम मनोज तिवारी, मैं विवेक का बड़ा भाई हूँ और पल्लवी मेरी बहू जैसी है।
Oh my God,
पल्लवी ने एक बार हमारे परिवार की तरफ की सारी फैमिली हिस्ट्री उसने जोड़ी थी, फैमिली एंसेस्ट्री का चार्ट बनाया था, जो कि हमारे परिवार वालों को खुद नहीं पता था इतना। तो ऐसी स्त्री के साथ, ऐसी लड़की के साथ रह के जो एक खुशी मिलती है, तो Pallavi, all the best to you forever.
that's so sweet, that's so sweet.
एक और है।
एक और है।
Hi, my name is Meetu, and I've had the privilege to call Pallavi family for a number of years now. When I first met her, my love and respect for her came from a place of her being family and the incredible artist that she is. But over the years, that love has and respect has morphed into that for the individual that she is. It is a privilege, and I am super grateful to be able to call her family. I love you.
Sweet.
That's just the most amazing thing. अच्छा लग रहा है आपके शो पे, सब लोग तारीफ कर रहे हैं। <laughs>
नहीं, लेकिन एक और बड़ी खास बात होती है मेरे शो पर, जब हम सबसे मैसेजेस मांगते हैं तो कहीं ना कहीं एक सेंट्रल इमोशन सबका ना, अगर एक व्यक्ति के लिए अगर 4-5 लोग एक ही बात कहें तो फिर लगता है फिर ये झूठ नहीं है। सिर्फ एक व्यक्ति कहे कि हाँ एम्पैथी सपोज, लेकिन अगर हर कोई कह रहा है एम्पैथी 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 तो वो झूठ नहीं हो सकते, इतने सारे लोग गलत नहीं हो सकते। तो मुझे लग रहा है is that the centre point of your life कि आपको सबसे कनेक्टेड रहना है और you feel empathetic towards everyone.
I see, at the end of the day, क्या है आपका, what is the treasure that you have? It's the people who love you. It's your family. और fortunately हमारे आसपास बहुत सारे लोग हैं जो हमसे प्यार करते हैं, बड़ा परिवार है। तो मेरे तरफ के जितने भी लोग हैं उनके बारे में तो प्यार हमेशा से था ही, लेकिन शादी की बुनियाद ही यही होती है कि दो परिवार एक हों। तो जिस तरह से मुझे इतनी क्विक एक्सेप्टेंस मिली है विवेक की फैमिली में, no questions asked, never felt that ये मेरे सास ससुर है या ये मेरे माता पिता नहीं है। मैं जैसे अपने घर में रहती थी वैसे ही ससुराल में रहती थी।
So you blessed.
I am really blessed, I am so happy. तो मेरा इतना तो बनता ही है कि जिस घर से मुझे इतना प्यार मिला उनको मैं प्यार दूं, और मेरे बच्चों को पता तो चले कि वो कहाँ से आए। तो जो फैमिली ट्री की वो <laughs> बात कर रहे हैं, तो एक कोई नया ऐप मिला था मुझे फैमिली ट्री का। तो मेरी तरफ की फैमिली इसके बारे में तो मुझे सब पता ही था, तो मेरे बच्चों को भी पता था। मैंने कहा विवेक की तरफ से तो बहुत सारे लोग हैं, इनके बारे में पता नहीं है। तो कौन कोई किसका, इसका भतीजा, ये छुन्नू मुन्नू टुन्नू, सबके नाम मैंने जोड़ लिए थे और सब मैंने बना के रखी है एक फैमिली ट्री पूरी।
अच्छा, बच्चे होने के बाद आपने करियर से भी एक ब्रेक लिया, वो बिल्कुल सोच समझ करके अभी घर को वक्त देना है, बच्चों को वक्त देना है।
जी। नहीं, घर के लिए नहीं और ना बच्चों के लिए, मुझे वक्त चाहिए था। What is the point of having kids and not being with them?
वाह।
तो उनके साथ मेरी ज़रूरत थी उनके साथ समय बिताने की। और हमेशा कई बार मुझे मेरे सामने लोग मलिका और मनन को आके कहते हैं कि तुम्हें पता है तुम्हारी माँ ने देखो तुम्हारे लिए काम छोड़ा, you should thank her. तो I always tell them that please don't put this burden on them. उन्होंने नहीं मुझसे कहा था काम छोड़ने को, काम छोड़ना मेरी ज़रूरत थी because I wanted to be a mother and I wanted to spend time with them. मैंने कुछ एक मलिका के एक माइलस्टोन एक दो मिस कर दिए थे and I think till this date I haven't been able to forgive myself. छोटी छोटी बातें होती हैं।
जैसे स्कूल का एनुअल फंक्शन जैसा है।
No, even before that, when she started crawling one day and I was shooting, I came back in the evening और मैंने देखा उसको क्रॉल करते हुए, I suddenly got my video camera out और मैं उसको शूट वूट करने लगी and Vivek's mother was in the room, वो she was visiting us that time. तो वो आई बाहर तो मैं एकदम से चिल्लाने लगी। मैंने कहा मम्मी मम्मी देखिए ये तो भुट्टो भुट्टो चल रही है। तो कहती है हाँ बेटा इसने तो सुबह ही शुरू कर दिया था। एंड I was एक मुझे ऐसा suddenly had a lump in my throat and I said how did I miss this? Then I felt that specially after Manan was born कि मैं अभी पैसे कमा लूँगी, काम कर लूँगी, नाम कमा लूँगी, लेकिन अगर मैं अपने बच्चों की इस ग्रोथ में अगर मैं इन्वेस्ट करती हूँ तो जो मैं मेमोरीज कमाऊँगी इसमें से, वो जब when they leave the nest they will be the most important treasures that I will hold on to.
क्या बात है, इतनी खूबसूरत बात, मुझे लगता है सारी <laughs> मदर्स के लिए। Not that कि हम किसी से कह रहे हैं सब ब्रेक लेकर बैठ जाओ, बट या the memories are
हाँ, I mean I am not saying follow my example, पर हमेशा ये कहा जाता है, हमेशा एक नेगेटिव कनोटेशन में कहा जाता है कि अरे माँ को तो घर पे बैठना ही पड़ता है। ये माँ तो खुद हो के बैठी घर पे, nobody forced me. In fact Vivek was very upset. He said ऐसे कैसे तुम काम छोड़ के घर पे बैठी, कुछ तो करो, थोड़ा तो करो। And I said I don't want to multitask at this point, I just want to be my, and that was the time I left social media, क्योंकि तब तक मैं Facebook वगैरह पर थी, पर you know how addictive it is.
focus on my
फिर वो पजल्स आप खेलने लगते हैं और पता नहीं क्या क्या।
आजकल तो रील्स हो गई हैं, अच्छा है आप नहीं है।
हाँ वो तो, हाँ अब तो बहुत ही पागलपन हो गया है। पर पहले वो क्विजेज आती थी कि ये पर्सनालिटी क्विज लो और ये लो, बहुत फालतू की बातें थी।
हाँ, I
आई रियलाइज्ड कि मैं तो 4-4 5-5 घंटे इसी पे बैठी हूँ और कुछ कर नहीं रही हूँ घर पे, और बच्चे स्कूल से आ भी गए और मैंने एक पपी दी उनको और मैं अपनी लगी पड़ी हूँ उसमें। And then I suddenly realised कि किसी के घर में किसी के गमले में कोई एक गुलाब का फूल कितना सुंदर दिखता है, उसके ऊपर मैं कमेंट कर रही हूँ, और किसी की खिड़की से बहुत अच्छा सनसेट दिख रहा है, मैं क्यों कमेंट करूँ भाई उसके ऊपर, तुम्हारी खिड़की है, तुमको मुबारक तुम्हारा व्यू, तो मैं अपने बच्चों को छोड़ के उसके पीछे क्यों पड़ी हूँ? Then I said this has to get out of my life.
कभी मन नहीं हुआ वापस आने का सोशल मीडिया पर?
बिल्कुल नहीं
और जब करियर से ब्रेक लिया तब भी वो इनसिक्योरिटी या मिसिंग आउट वाला हुआ?
हुआ, बहुत हुआ,
किसी किसी रोल को देख करके अरे मैं होती तो ये मुझे मिल जाता।
बहुत ज़्यादा। वो मतलब वो उस लेवल का फोमो था कि मैं बता नहीं सकती, क्योंकि मुझे घर पे बैठने की आदत नहीं थी।
हाँ, और बचपन से।
तो और हुआ क्या कि उसी वक्त सडनली मीडिया बूम हो गया एंड वो पेज 3 वेज 3 का कल्चर शुरू हो गया सारा। And every day I open the newspaper, I thought oh I should have been here, I should have been here.
ओह यार,
मैं अगर ये सीरियल करती I would have been here. वो सारी सीरियल्स जो मैंने मना की थी उसी की सारी leading ladies, they were all on the, they were flashing on in the newspapers
सास भी कभी बहू थी, कहानी घर घर की time.
after that, या little after that.
<laughs>
So बहुत इतना मतलब ऐसे मैंने दिल पे पत्थर रख के मैंने वो अपने आप को बताया कि नहीं, ये घर पे ही बैठना है, this is a correct decision to do.
हाँ,
तो then I decided to divert myself, क्योंकि वही वही मैं अगर करती रहती तो फ्रस्ट्रेशन के सिवा तो और कुछ होना नहीं था। तो मैंने कहा मुझे घर के काम तो आते नहीं, क्योंकि मैंने शुरू से बाहर ही काम किया है, तो let me become the best home maker. So I took it up as a challenge. और it's very funny, but सबसे पहले मैंने लॉन्ड्री की तरफ रुख किया, and I think I can take out almost any stain <laughs> on the earth.
क्या बात कर रही हैं? Oh my God,
Then I turned to the kitchen, then I turned to housekeeping, सब। तो मैं वो 4, 5, 6 साल जो मैं घर पे रही, मैंने तो घर में पूरी PhD कर डाली।
oh my God, perfectionist हैं आप एकदम।
और वो जब दादी माँ के नुस्खे वाली जो बात होती है ना, वो मुझे बहुत सारे आते हैं। सो शो ख़त्म होने के बाद I can give you a couple of tips.
कुछ दाग वाग लगाने पड़ेंगे कपड़ों पर।
<laughs> Cooking also, yeah.
But cooking too, you were a good cook. Wow,
Although I don't enjoy cooking, some people find it very therapeutic, but I don't.
same है।
मुझे सफाई से होता है।
ओह,
मुझे कहीं भी अगर कुछ भी साफ नहीं दिखा, गंदा दिखा ना, तो मेरे हाथ ऐसे ऐसे होने लगते हैं कि कब जाके साफ करूँ वो।
गंदा ना क्या आपको अपने घर बुलाएंगे तो उससे पहले बहुत सफाई करनी पड़ेगी कि अब पता नहीं क्या होगा। चलिए सब फाइनली अब आपने जो कमबैक किया है वो एक अलग ही लेवल का कमबैक है। तो हर फिल्म के साथ आपको एक तरफ से लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है, बहुत तारीफ़ें मिल रही है, अवार्ड्स मिल रहे हैं, और एक तरफ भयानक क्रिटिसिज्म या अपोजिशन जो भी कह सकते हैं। How are you dealing with these films जो अभी बुद्धा के बाद से इनफैक्ट हम Tashkent, kashmir files और वैक्सीन वॉर, कैसे डील कर रही हैं इन फिल्मों की स्टोरीज के साथ आप? आपको पता होता है कि बवाल होगा इस पर,
हाँ, और बवाल होता है ये भी पता चलता है मुझे, लेकिन किस लेवल पे होता है और एग्जैक्टली क्या क्या बोला जाता है ये फॉर्चुनेटली मुझ तक नहीं पहुंचता, because I am not on social media.
क्योंकि विवेक झेल लेते हैं sir.
I choose not to be on social media. Yeah तो विवेक अपने लेवल पे he is a warrior and he manages to deflect as much as he can. As long as I know what I'm doing is right, it doesn't affect me at all.
So it doesn't affect you at all?
Because Tashkent Files जब हमने की थी, जब शास्त्री जी की फैमिली से हम लोग मिले थे, मुझे पता थे उनके इमोशंस क्या थे अपने उनको लेके, शास्त्री जी को लेके। आप खुद सोचिए, आपके घर में भगवान ना करे कभी ऐसे हो, मेरे घर पे कभी ऐसे हो कि किसी की मृत्यु हो जाए संदेहास्पद और किसी को पता ही नहीं है कि हुआ क्या। हम ये नहीं कह रहे हैं, आज भी मैं ये नहीं कह रही हूँ फिल्म बनाने के बाद भी कि उनकी हत्या हुई थी।
वो भी जो देश का प्रधानमंत्री।
मैं ये मानने को तैयार हूँ कि उनको हार्ट अटैक आया था, पर बोलिए तो सही।
ये कोई हमें 100% विश्वास के साथ क्यों नहीं बता पा रहा है कि नहीं, उन्हें कुछ नहीं हुआ था, उनकी हार्ट अटैक से ही मृत्यु हुई थी। क्योंकि हमने बचपन में ये भी थियोरी सुनी थी that he was under KGB surveillance and he actually had a heart attack and the KGB saw him dying. लेकिन अगर वो इंटरवीन करते तो भारत में पता चल जाता कि KGB surveillance कर रही थी, तो हमारी रिलेशंस ख़राब हो जाते। That's why they let him die. ये भी, I mean it's a very stupid theory but it is a theory all the same. तो ऐसी तो 25 थियरीज हैं जो हम फिल्म में लाए भी नहीं, तो ये क्यों उठ रही हैं theories? Put a lid on it. आप हमें जो सत्य है वो बता दो। तो मैं उनके इमोशंस से जुड़ी कि उस परिवार के साथ क्या हो रहा होगा, और ये जानना उनके लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद जो कश्मीरी पंडितों का सत्य है, जो हमें पता ही नहीं था 32 सालों से, मुझे नहीं पता था। मैं तो बम्बई में रहती हूँ, तो बम्बई दिल्ली की तरह एपिसेंटर नहीं है पॉलिटिक्स का, वो तो एंटरटेनमेंट का है। कोई भी मौत छोटी नहीं होती, लेकिन जिस तरह से कभी एक ट्रक खाई में गिर जाता है और 2-3 लोग मर जाते हैं, ये जो न्यूज़ तीसरे चौथे पन्ने पे आती है इतनी सी, वैसी कहीं कश्मीर की न्यूज़ आई होगी, मुझे तो याद नहीं है it ever made the headlines. और इतना होने के बावजूद भारत में किसी को पता नहीं।
लेकिन जब फिल्म आती है तब लोग कहते हैं प्रोपेगेंडा है।
उनको बोलने दीजिए जो उनकी मर्जी, प्रोपोगंडा तो अभी भी बोल रहे हैं लोग, मुझे क्या करना है उनसे?
आप कभी परेशान नहीं होती इनसे?
उन लोगों के लिए फिल्म ही नहीं बनी है जो अपनी राजनीति की रोटी हमारे फिल्मों पर सेकना चाहते हैं। मैं तो बल्कि विवेक को कहती हूँ कि हमारी फिल्में तो बहुत लोगों को लाइवलीहुड देती है, <laughs> सिर्फ हमारे यूनिट को ही नहीं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके शायद चूल्हे हमारी वजह से जलते हो। तो मैंने कहा बहुत पुण्य का काम कर रहे हैं हम लोग, चलते जाओ आगे।
लेकिन जब ऐसे सवाल होते हैं पल्लवी, चूंकि आपने इतना लंबा वक्त 50 साल आपने कहा इस इंडस्ट्री में गुजारे हैं, क्या bollywood हमेशा से इतना डिवाइडेड था या और खुलकर नहीं आ रहा था? अब चूंकि सोशल मीडिया है तो लोग खुलकर, अब तो लोग कह देते हैं कि भाई ये एक्टर, जैसे मीडिया के लिए कहने लगे ये चैनल इस साइड, ऐसे एक्टर्स के लिए भी कहने लगे। क्या पहले भी आपने ये डिफरेंस नोट किया था, ये डिवाइड अब आ गया है?
ये कभी नहीं था डिवाइड, ये 2014 से ही हुआ है और पता नहीं क्यों। वही एक साल ऐसा था कि जहाँ से सब कुछ एकदम काया पलट ही हो गई पूरी की पूरी। लोग खुल के सामने आ गए कि भैया अब तो मतलब ये तो क्या युद्ध की घोषणा हो चुकी है और हम इस तरफ के हैं, हम इस तरफ के हैं।
कौन किस तरफ है? Did you lose friends?
Yes, we lost almost all our friends from the film industry.
And it's been what, 12, with the start, we started losing friends even earlier, even before 2014. About 10 years now. We haven't been in touch with any one of them.
ये बहुत हर्ट करता है। ये जर्नलिस्ट के साथ भी हो रहा है, ये bollywood में भी, ये सब तरफ हो रहा है कि लोग राजनीति की वजह से अपने दोस्त, अपने रिश्तों को खोते जा रहे हैं।
लोग, people have lost families too. हमारे भी झगड़े हुए थे फैमिलीज में, लेकिन we reconciled after that. <laughs> मतलब अकल ठिकाने आ जाती है फाइनली सबकी। तो वो परिवार में भी हुए हैं रिश्ते ऐसे ख़राब, और कुछ एक अभी भी चल रहे हैं। We are still trying to mend some.
But anyways, I loved your role in Kashmir Files. सारे पूरे एक्टिंग करियर का अगर निचोड़ निकालें तो किसी भी किरदार में घुसने के लिए आपका होमवर्क क्या होता है?
बहुत बदल गया है वो ओवर the years. <laughs> पहले तो बहुत ऑब्जर्वेशन पे मैं डिपेंड करती थी कि लोगों को ऑब्जर्व किया, उनमें से कुछ एक कैरेक्टर मिल गया मुझे, वो कहीं का कैरेक्टर कहीं पे लगा दिया, कहीं का कुछ कहीं पे लगा दिया। But I think life also teaches you a lot, और ज़िंदगी से बड़ा टीचर और कोई है नहीं। तो अनुभव से आप जितनी ये सारी चीज़ें सीखते हैं वो सारी आप कहीं ना कहीं अभिनय में निकल कर आती हैं।
26 साल शादीशुदा ज़िंदगी, तो I think आपसे पूछा जा सकता है, what is the secret to a long and happily married life?
<laughs> I think lots of fights, lots of disagreements, arguments, they keep your life adventurous. And I think the biggest thing, jokes apart, is एक म्यूचुअल स्पेस को रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। और स्पेस का मतलब मेंटल, फिज़िकल, इमोशनल तीनों होता है। सिर्फ फिज़िकल स्पेस दे के आप 25 बार अगर कॉल करते रहें कि कहाँ हो कहाँ हो, तो that is not giving space. तो हर लिहाज से आपको स्पेस सामने वाले को देना ज़रूरी है, और स्पेस देने के लिए आपका एक दूसरे पर भरोसा होना बहुत ज़रूरी है, और भरोसा करने के लिए आपको एक दूसरे के रिस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, और रिस्पेक्ट प्यार से ही आती है। तो चारों चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं। तो I don't think there is any one special ingredient which makes a marriage work. पर हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगी कि जो चीज़ें मेरे लिए वर्क, हमें मेरे और विवेक के लिए जो वर्क हुई हैं, ज़रूरी नहीं किसी और के लिए वर्क हो। क्योंकि अगर मेरी शादी विवेक से नहीं होती, किसी और से होती, और विवेक की शादी मेरी जगह किसी और से होती, तो उनके आपस के प्रॉब्लम्स और होते, और फिर उनको सॉल्व करने के तरीके भी उनके डिफरेंट होते।
अलग होते हैं।
So it always, it differs from person to person. तो अगर कोई किसी से शादी की एडवाइस लेता है और अपने घर में <laughs> उसको अगर आजमाने की कोशिश करता है, तो ये भैया बिल्कुल मत करना, ये तो मैं advice 100% दूंगी।
Like one size does not fit all. चलिए, आपके लिए एक आखिरी बहुत स्पेशल मैसेज।
अरे <laughs>
ऐसे मौकों पर जब किसी एक हस्बैंड को बोला जाता है कि अपनी पत्नी के ऊपर कुछ बोलो, तो आदमी जिस तरह की बातें करता है वैसी मैं नहीं करूंगा। पल्लवी में वो सारी खूबियां हैं जो एक बहुत अच्छी पत्नी में, बेटी में, एक माँ में होनी चाहिए। उसकी तो 10 on 10 है। पर पल्लवी की कुछ दो ऐसी चीजें हैं विच I envy, और मैं हमेशा सोचता हूँ काश मुझ में ये खास बातें होती। एक जैसे मैं आपको बताता हूँ, पल्लवी को रिलेशनशिप्स, पीपल, उनकी आदतें, उनकी चॉइसेस, उनकी लाइकिंग्स एक बार मिलेगी 10 मिनट के लिए, लेकिन अगर 6-10 लोग भी बैठे होंगे तो वो रिश्ते किसका किससे है क्या है, पल्लवी कभी भूल नहीं सकती। मैं आपको एक इंस्टेंस बताता हूँ। अभी हम लोग kashmir files के लिए हमने hundreds of people we had researched Kashmiri Pandit family, और कश्मीरी पंडित फैमिलीज में नामों की बड़ी कमी है। आपको बहुत सारे लोग जो हैं वो सुरेंद्र कौल नाम या पूजा धर इस तरह के नाम से मिल जाएंगे। तो अभी हम जब उसकी एक सीरीज बना रहे थे कश्मीर अनरिपोर्टेड, तो उसमें बहुत सारे कुछ एक ऐसे नाम थे जो हमारे जो असिस्टेंट्स, रिसर्चर्स जिनको पैसे मिलते हैं इस बात के, वो कंफ्यूज हो गए थे क्योंकि 5-5, 6-6 लोगों का एक ही नाम था। And finally guess who helped? Pallavi. Pallavi को एक एक का नाम, एक एक की शक्ल, एक एक का घर, हम कब गए थे, उनने क्या खिलाया था, उनका क्या रिश्ता था, किससे आए थे, उनने क्या बात की, पल्लवी को सब पता रहता है। और इसलिए हम उसको कहते हैं ये हमारी फैमिली की एनसाइक्लोपीडिया है। दूसरी पल्लवी की एक बड़ी कमाल की जो आदत है वो ये है कि Pallavi never ever can hurt anyone. मैंने आज तक, मुझे 30 साल से जानता हूं, मैंने आज तक पल्लवी को एक भी आदमी को कभी हर्ट करते नहीं देखा है, हर्ट होते हुए देखा है। आपको पूरी दुनिया में एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कह सके कि पल्लवी ने कभी कोई ऐसी बात बोली जिससे किसी का दिल दुखा, किसी का नुकसान हुआ। संभव ही नहीं है। पल्लवी अपने दुश्मन के साथ भी उसी वार्मथ के साथ बैठ के घंटों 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 बात कर सकती है, जो शायद मैं कभी नहीं कर सकता। और this is also where Pallavi compliments me. और तीसरी जो चीज है which I can never do and I wish अगले जन्म में भगवान मुझे ये quality they, Pallavi knows how to relax.
गाना। अच्छा
She actually knows how to unwind and relax and just chill. जीवन की छोटी छोटी बातें, घर वाले लोग, पड़ोसी, सर्वेंट्स, कहीं भी किसी भी लेवल पे Pallavi can relax, which I can not. I think this is what makes Pallavi so beautiful and so wonderful a person to live with. I can't imagine I can ever have a friend or forget wife like her. So this is Pallavi's side, which perhaps you don't know.
चलिए, now that he said that मैं किसी को हर्ट नहीं कर सकती, खुल के झगड़ा किया जा सकता है।
<laughs> इसका अभी तक का सारा रिकॉर्ड क्लियर है आपका कि अभी तक ये आपसे कभी हर्ट नहीं हुए।
<laughs>
चलिए, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अभी आपसे शायद 2-3 घंटे और बातें करते रह सकती हूँ, फिर भी मेरे सवाल बचे रह जाएंगे। बट बहुत अच्छा लगा पल्लवी, आपकी ज़िंदगी के बहुत सारे ऐसे पहलू जानकर, देखकर और आपकी इतनी अच्छी बातें सुनकर। चलते चलते मैं चाहूँगी कि आप सोशल मीडिया पर हैं नहीं, जो सारे विवाद उठते हैं उस सब के जवाब विवेक अकेले देते रहते हैं। तो आज आपको अगर किसी से भी कुछ कहने का मन है, जितने लोग आपकी सारी फिल्मों पर जो सवाल उठाते हैं, अगर आप उनको कोई मैसेज देना चाहती हैं, दिवाली का मौका है, <laughs> जो कहना चाहें।
हाँ, कुछ नहीं, बस खुश रहो, आबाद रहो। <laughs> और कुछ अगर रंज है, बात करनी है तो बात करो, वैसे लिखो नहीं, आइए हमसे बात करिए, हम आपके सवालों के जवाब देंगे, क्योंकि हमारे पास सवालों के जवाब है। ऐसे नहीं है कि हम ऐसी हवा में फिल्में बनाते हैं। तो बस इतना ही कहना चाहूँगी, और दिवाली बहुत बहुत मुबारक आपको।
बहुत सारे एस्पायरिंग एक्टर्स, खासकर मैं कहती हूँ लड़कियाँ, कई बार कन्फ्यूजन होता है लाइफ में, ये रोल करें नहीं करें, प्रेशर्स होते हैं, बट आपने जिस क्लैरिटी के साथ अपने प्रोफेशन को फॉलो किया है, सारी एस्पायरिंग एक्टर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं ये कहूँगी कि अपने अंदर की जो आवाज़ है उसको सुनिए। कभी कभी जवानी में हम लोग कभी अच्छे डायरेक्टर मिले इसलिए काम करते हैं, कभी अच्छे पैसे मिले इसलिए काम करते हैं, कभी अच्छे रोल मिले इसलिए काम करते हैं, कभी कभी किसी एक हीरो के साथ काम करना होता है इसलिए करते हैं। लेकिन कभी कभी अपने आप के लिए भी करिए और आपको सबसे ज़्यादा खुशी उसी किरदार में मिलेगी।
बहरहाल आज तो मुझे बहुत खुशी मिली आपसे बातचीत करके। कुछ छोटे छोटे तोहफे हैं zindagi with richa की टीम की तरफ से आपके लिए।
अरे ये तो बहुत बड़े तोहफे थे।
हाँ, कुछ छोटे छोटे हैं।
<laughs>
Your turn now. तो आप किसी के साथ अच्छा करते हैं, इसके अंदर 5-6 कार्ड्स हैं, आप उसको दे दीजिए और कहिए your turn now.
Oh, that's nice. So bold and beautiful. <laughs> Thank you.